इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ phonepe का स्कैनर kaise nikale. अगर आप अपने phonepe का स्कैनर को निकालना चाहते हैं, पता करना चाहते हैं कि आपका phonepe का स्कैनर क्या है और आप कैसे उसे download कर सकते हैं, इस वीडियो को आप लास्ट तक देखना। इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को इसी के बारे में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो phonepe का स्कैनर निकालना बहुत ही आसान है। चलिए मैं आपको बताता हूं आप phonepe का स्कैनर kaise nikale सकते हैं। तो दोस्तों phonepe का स्कैनर आप लोगों को निकालने के लिए सबसे पहले phonepe ऐप को ओपन कर लेना है और ओपन करते ही कुछ इस तरीके का जो है इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, ऊपर में एक लोगो दिख रहा होगा जैसे कि आप देख सकते हैं। सिंपली आपको इस लोगो पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ पे रिसीव मनी का, आप जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं। ये हर एक phonepe में आपको मिल जाएगा, अगर नहीं होगा तो आप इसको अपडेट कर लीजिएगा। तो यहाँ पर आपको रिसीव मनी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और आप जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपका जो phonepe का स्कैनर है वो यहाँ पर शो हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर आप इसे शेयर करना चाहते हैं तो शेयर क्यूआर पे क्लिक कीजिए इस तरीके से, और यहाँ से आप इसको अपने किसी भी फ्रेंड को शेयर कर सकते हैं। व्हाट्सएप पर, अदर सोशल मीडिया एप्लीकेशन पे आप इसको बहुत ही आसानी से सेंड कर सकते हैं। इसी के साथ अगर आपको इसे download करना है अपने मोबाइल के अंदर तो यहाँ पर जो है आपको download क्यूआर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपका जो qr code है वो यहाँ पर download हो जाएगा और आप इसको अपने किसी भी दुकान में या फिर किसी भी जगह पे जो है आप इसको शेयर कर सकते हैं। कोई भी इसको स्कैन करेगा तो वो जो पैसा है आपके बैंक अकाउंट में भेज सकता है स्कैन करके। एंड इस तरीके से phonepe का qr code जो है आप यहाँ पे download कर सकते हैं। एंड download करने के बाद वो आपके गैलरी में भी शो हो जाएगा। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं जो हमने phonepe का qr code download किया है वो यहाँ पर शो हो गया। इसको स्कैन करते ही आपका जो है बैंक अकाउंट का नाम और नंबर जो भी रहेगा वो सब यहाँ पर शो कर देगा, जैसे कि आपके कौन सा बैंक है वो यहाँ पर दिखा देगा। इस तरीके से दोस्तों आप यहाँ पर जो है अपने qr code को निकाल सकते हैं phonepe से। वीडियो कैसा लगा कमेंट में जोर से बताना, वीडियो को लाइक करना, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।